दर्बार हत्याकांड़वःको चार दिन भई सकेको थियो जस्मा मार्यका राजा बिरेंद्र रानि एसोर्य अधिराजकुमार इशुरूती अधिराजकुमार निराजन लगायत को दाहां सस्कार गरियेको पनी तिन दिन विती सकीगो थियो चाउने स्थित चैनिक अस्पताल को अपोरेशन थेटर बाटा 22 जेट दिहजार अंठाउन बिहाने अरका एक जना को सब निकालियो स्रद्दान्जली का लागी अस्पताल परिशर को पाल्मोनी राखियो तरह तेहां स्रद्दान्जली अरपन करना राज परिवार का कुने सदसेपो गेनन बास्त मात्यो सब यूबराज श्रिपाज दिपेंद्रा को थियो दर्भार हत्या कांडर को भली पल्टाई 20 जेट मा राजा घोसित उनको निधन तेही दिन बिहान तीन बजेर 45 मिनेट मा भाय को थियो अचे तबस्तामा श्रिपाज महाराज दिराज घोसित लगतेई उनको निधन भाय को थियो चसले गर्दा उनी श्रिपेश लगाउन र गदी मा पस्टन न पाउने नेपाल को पहिलो राजा बने योटा अनुमान गरों दर्बार हत्या कांडर मा पावु आमा भाय भहिनी सहित दस्चना को हत्यारो पलागी का दिपेंद्र माचे का भाय एति बिला किक गरी रहे का हुन्ते होलान 13 असार 2028 मा जन्मे का दिपेंद्र एति बिला पचासो जन्मच्ब मनाई रहेका हुन्ते संभवता राजा पनी रहे-रहे कैं हुन्ते की तला दिपेंद्र राजा रहना पावु थे होलान 13 रक्रपात मच्चाऊने दिपेंद्र लाई कसे ले राजागरुपना स्वीखार्ते होलान राजा रहेको इस्तिकी मा उनको सासन कस्तो हुन्ति होला। यो केही हाइपोथेटिकल प्रस्न अहिली पनी नेपाली को मनमा गडेर बसे का छन। दर्बार हत्यकांड मा युबराज दिपेंद्र ले राजा बिरेंद्रो पस्थित विलियार्ड होलको सिलिंग मा पहिलो गोली हाने का थी। तिस पजी उनी बाहियर निसके एकी सिनमा दोसरो र तिसरो पटा खल्मा प्रवेशकरी गोली चला है। दिपेंद्रो को युजाना बाभु बिरेंद्र ले मारने ने भाये सिलिंग मा गोली हानने थीनन। खासमा उनी राजा बिरेंद्र ले तर सायरा प्रेम हाटे मा लागयो। बिरेंद्र दाई धली बक्षयो मैले गयरा समाते उहां उतना खोज दे हुन धियो। कमार मा भाये को पिस्तोल समाती रहनो भाये को थियो। घटना की प्रत्यक्षे दर्शी एबम राजा बिरेंद्र की कांची बहीनी सोबा साहीले उच्छ इस्तर्या चान बिन समीती संग को बयान मा भने गीछिन। यो छारी बक्षयोस भनेर मैले ट्याप पत्थु तें। मैक जिन आयो तेसलाई मैले फ्याले दी। विल्याड होको ज्याल धोकामा सिशा लगाईएको थियो। बत्ती बली रहे को कोठा भीत्र का गतिविदी बाहीर बात प गोली हानते होलान। तरा सिलिंग मा हानेको गोली उचितियर राजा बिरेंद्र ले लागयो उनी आत्तिये। नारायनी हीटी दर्बार संग्र लाईका पुर्वप्रमुक्रोहितकुमा धोंगाना अनुमान कर्शन। अब वित्यास परने भाय भनेर फेरी हाल मा पसेर गोल चलाय का हुना सक्षन। पहीलो गोली चल्दा बिरेंद्र घाहिते मात्रे थिये। यस्ति थी दिपेंद्र का लागयो कती जोखी मुक्त हुन थियो। इसको पिस्लेशन दिपेंद्र को कोन बटा गरौन आबा। अफ्मो हत्या प्रयास अब्योग मा राजा बिरेंद्र ले पक्काई एडिशी दलवा कुने सयनेक टुको डिलाई दिपेंद्र ले गिरफ्था करना आदेश दिने थिये। दिपेंद्र ले पनी प्रतिकार करना सक्थे। उनी संग सोचाली त्राइफल र प्रसस्त गोली गठा थिये। एडिशी हरुसंग पिस्तोल मात्रहे थिये। दिपेंद्र बाठ केई एडिशी को जैन जाना सक्थियो दिपेंद्र आपिपनी मारी न सक्थे। समाथिये का खंद मा दिपेंद्र लाईफोजदार्य अब्योग लाग ने थियो। राजगत्र थिकार परा विपरेत विवाहा व अन्यक कारिये गरेमा राजगतिको उत्तर अधिकारी हक र क्रम बाट बन्चित हुने वेवस्था गरेको थियो बिरेंद्र ले अजक कड़ा कानून बनाये र दिपेंद्र ले थप कारवाई गर्न पनी सक्थे दरबार मा अशक परने आंतरिक कानून निर्मान गर्ने अधिकार उनलाये थियो बाबु बिरेंद्र जीपिते रहादा आफुले भोगनु परने श्तो सजाई र समस्या दिपेंद्र ले अनुमान न करने खुरे भाईना देसेले जब दिपेंद्र ले घायते बाबु प्रतिकार को मोड मा पाए तब उनलाये शिध्याउन नई पनी उनी उलियर अहल्ती र बडे राजा बिरेंद्र बिरुद्धा अंदाधुन त गोली चलाई उनको निदन भायो राजा बिरेंद्र घाहिते मात्रे हुदा दिपेंद्र लाई जुन जुखिन थियो उनी मरे पछी त्यो खतरा तर्यो उली खित अई ना राजा को निदन भाय पछी राज गत्तिक को हगदार इवराज दिराज हुने पेवस्ता थियो सोही बमोजिन 20-Z-2018 अम बसे को राज परिशव को बईठकले दिपेंद्र लाई सिर्पाज महादराज दिराज घुषना गरी गत्यो राज का चलान नसकने गरी राजा बिरेंद्र सक्त मात्र भाय का भाय पनी दिपेंद्र सक्ती साली ने होने थियो तो इस्तितिमा साशन संचलान गर्ना उमेर 20 परस्त पुगी का युबराज दिराज लाई राज्य सहाइक को जिम्यवारी दिने विवस्ता नेपाल अधिराज्य को सम्मिदान 2044 को धारा 24-7 ले गरी गो थियो तो इस्तितिमा साशन संचलान गर्ना उमेर 20 परस्त पुगी का युबराज दिराज लाई राज्य सहाइक को जिम्यवारी दिने विवस्ता नेपाल अधिराज्य को सम्मिदान 2044 को धारा 24-7 ले गरी गो थियो हो सम्मिदानिक रर कानूनी रुप्ना बली अवस्तामा रहे पनी नरह सम्हार पची दर्वार भित्रको इस्तितिमा काभुमा राखने मुख्य चनूती उनलाई होने थियो इसका लागी सबई भन्दा पहिले एडिशी दल्र, दर्वार भित्रको फोज लाई डिपेंद्र ले आपनो नियंत्रन मा राहन पठ्यो नत्र उनलाई राजा बिरेंद्रको हत्यारको प्रतिकार गर न सक्थे एडिशी दल वा त्यहां उपस्थित राजपरिवार का कुने सदसेले दिपेंद्र बिरुद्ध आउट सर्कीट बाहिरी घेरामा रहेरा राजपरिवार को सुरक्षे करने स्वेनिक प्रहरी को फाइटिंग फोर्स बुलाई दिन सकते एडिशी दल रसंभाविद फाइटेंग फोर्स काबुमा राखन दिपेंद्र का लागी अवस्य अफ्ठेर होने थियो तरा असंभब थिये न किना बने एडिशी दल गोली लागे का राजा दिनेंद्र लागाय तनने घाहितेलाई रेश्क्यू गरी अस्पताल पुर्याउने कामा लागे सकी का थिये तेस्तिन एडिशी को नेत्रितो महासेनानी सुन्दर प्रताप राणा ले गरी का थिये राणा को डु आईशी अनन्त केसर सिंह थिये 6 अद शिया एडिशी दल ड्योटी नाचियो गटना बारे 2017 बोईश्या केसर हप्ताना मैले महासेनानी अपकास प्राप्त राणा संग लाम कुराकानी गरे को थिये उनका भनाई ना उद्दार का बेळा राजा पीरेंद्र को स्वास प्रसासारी रहे को थियो तेसे ले उनि सहीद को टोरी राजा पीरेंद्र लिє र स्ञैनिक अस्पताल शाउनी भुग्यो ADC मा अन्ने दलका पनी घायते हरु लियर अस्पताल परफ लागे इम अध्येक गेहिले राइफल बोके र विलियार्ड हल बाहिर दोली रहे को दीपेंदर ला देखे पनी उनी हरले घायते को उद्धार लाई प्राथमिक्ता दिये ADC टोली हत्यारा खुजने र प्रतिकार गरने तीर लागे को भए बाचने सबावाना बहाई का घायते पनी समय में उपचार न पायरा वनना सक्थे प्रीभूबन सदर्मा थब भिड़नत होना सक्थियो दिपेंद्र का सात्मा M16 अमिरिकी बंदुप, HK MP5 जर्मन को बंदुप, पंद्र बोर्ग गन इटरली जस्ता 140 अर्द 140 हत्यार थिये गोली पनी परियाप्त थिये, पेस्तोल मात्र बोके का ADC बिरुद्ध दिपेंद्र ने हाबी हुन्थी होलान विलियाड होल मा गोली चलाई सक्थि दिपेंद्र सेनिक प्रहरीक फाइटिंग फोर्ग लाइड आपनो अनुकुल हुने गरी बलाउने युजना मा थिये कि वन्ने अन्दाज उनकुई ओटा कदम काधार मा गर्ना सक्थिये जस्तो राजा भीरेंद्र लाइड दुईतिन बड्र गोली हाने पची दिपेंद्र विस्तारे आपनो खोपीती र लाग दे थिये गटना का प्रत्यक्षे दर्ची सांत बहादुर खड़का ब्वाईस ले बयानमा भाहे का छन दिपेंद्र निके सतरकता पुल्बग पची शर्दै खोपीती र बड़ी दाहे का थिये सेथ वाफफण मार्फद सहिनिक प्रहरिलाई राजा बिरेंद्र को निधन को खबार सुनाओने घटना इस्ताल मा रहे का एडिशी राजपरिवार मा जिवित सतर्शलाई नियंद्र निन आदेश दिने उनको योजना हुना सक्तियो तेसेले घटना कराई सके पची अनेत्त्रन लागी उठातीर लागी राजा बिरेंद्र को निधन वा हत्या येकिन भई नसकी को इस्तितिमा बहाभी राजा एबम नेपाली सेना का सर्वोच महासेना नी युबराज दिपेंद्र को आदेश का अबग्या संबबता सेनिक प्रहरिले गर ने थिये ना तर दिपेंद्र खोपी तरफ अगी बढ़ते गरता पर स्थिति सोचे बंदा फरक धंगले विकशित भई दियो सतरकता पुर्वा खोपी तीर गईरेका युबराज दिपेंद्र लाई चेता होने दिदै रानी एश्वेर ले पच्छावना थालीन एश्वेर लाई तीही नरोक ने हो बने तेहां नया जहमेला होना सक्थियो सेना नियंत्रण गरने दिपेंद्र को योजान असपल होन्थियो इसे ले 어फ ले पच्छाही कीन हमा इश्वेर विरृत पणी दिपेंद्र ले फायर कोले उनी बुर्याग में ड्हलीन भाई अदिराजकुमार निराजन पनी अइश्वेर लाई पच्छाओ देथीह उनल्हाई पनी दिपेंद्र st Bereich घोलि हाने आत्म हत्या नगरेक भाय बाबु आमा भाईबहिनीर नातिदार को तेत्रोष सम्हार पची डिपेंद्र राजा बन्ना पाउंती होलान। नेपाल अधिराज एको सम्निदान 2016 राज गद्धी उत्तरा धिकार सम्मन्दी अएन दिहजार चोवाली सनुसार। राजा बिरेंद्र को निधन पची डिपेंद्र बाहेक अरको बेक्ति नाई। श्रीपाज महराज दिराज बन्ना सक्ने इस्तिति नाई थियेना। नेपाल अधिराज एको सम्हेदान 2014 राज गद्धी उत्तरा धिकार सम्मन्दी अएन दिहजार चोवाली सनुसार। राजा बिरेंद्र को निधन पची युब्राज दिपेंद्र बाहेक अरको बेक्ति श्रीपाज महराज दिराज बन्ना सक्ने इस्तिति ने थियेना। युब्राज दिपेंद्र बाहेको था न पायर राज बरिशत ले उनलाई राज बनावनी घोषणा गरेको होईना। नताउनी कोमा बाचा फटकननने सक्दैनन वन्ने अनुमान गरे रै तेस्तो घोषणा गरेको हो। सम्मिधानिक तथा कानूनी विवस्ताक कारण दिपेंद्र जुन्चुके हालत्मा राजा हुनी अवस्ता थियो। श्री पाँच बिरेंद्र को उनिदन भाईपजी डिपेंद्र लाई अपरादी घोषणा गर्ना सकने कुनी निकाय युवराज दिराजबंदा माती थिये न। यस्तो इस्तधी मा दर्वार भित्र का कुन साइने का दिकरेतले भाईपजी राजा दिपेंद्र लाई पक्राव गरे रा अपनो करियर र जीवन लाई जोकी मा पार्ने मुर्खता कर्द हो। ततकालीन राजनितिक परिस्थिती पनी युवराज दिपेंद्र को प्रतिकुल थिये न। सामाजिक मरस्थिती तजहने अनुकुल थियो। तिस पेला राजा बिरेंद्र र युवराज दिपेंद्र हने लोकप्रिता को सिखर मा थिये। शेना परीचालन हुना दिन वित्रोह रत माववादी राजासंग रननितिक सम्भात मा थियो माववादी वित्रोह समधान गर्न दलहरू असपल देखे काले जन्ताको आसार राजा बिरेंद तर्फमोडिये को थियो यूब्राज भिपेंद्रले पनी सामाजिक माहोलाखना लागी अनुकुल बनाओ दे लग का थिये उनी कोईले भक्तपुर्र पाठन का नेवार बस्तिवा छोयलारा बारा खाई दयेगा वितिन थे तकोईले नाजगान चली रहे को ठाव माँ उन्थे यूब्राज भिपेंद्र लोकप्रियता को छिली माथिये और तीर सहाज्यादा पारस को छबी पारस ले चलायको गाड़ीको ठकर बाठ गायक प्रभिण गुरुको अनितन भायको क्याई मैना मात्र बिते को थियो दोसे जगावना निर्मल निमाज सक्रिय बहायको हल्लाका कारण अधिराज कुमार ज्यानेंद्र र सहाज्यादा पारस तुबई जन आक्रोष को तारोग वने का थिये प्रभिणिकुरुको मृत्यु प्रकुरण आले रहे का बिला दर्भार हत्यकांड बहायको थियो ते त्रो हत्यकांड मा पारस सुरक्षेत्र हनु उनका पिता अधिराज कुमार ज्यानेंद्र पोखोरामा हनु आधी कारण दर्बार हत्यकांडा दिपेंद्र ले हुईना पारस्ली गरायको हुन बनने निर्मान हुना पुगिको थियो ए निर्टिव ले ने पालमा गवनतन तरिस्तापना गर्ना महत्तु पुण भुमिका खेलियो उच्छ इस्तरिया चान्विन समितिली प्रत्यक्षे दर्शिका बयान का आधारमा हत्यकांडा यूब राज दिपेंद्र ले गरायको तत्य सार्वजनिक करियो आखिर सत्य यही नही हो तर दिपेंद्र बाचे का भाय उनले निर्मान हुना दिदे ना थिये प्रत्यक्षे दर्शिली पनी एशरी मुख खोल दै ना थिये ते अधिकारी ले भने जचले सम्भवता तेस्ताई कुने शाई क्रांति काले जन्म दै ना थियो जचले दिपेंद्र लाई हत्यारा बतायरा आपनेंच्यान को जोख निम्तिया आवस प्रमुग दल हरुको माना सिक्ता पनी अच्चमा को थियो ससस्त्र युद्धर रत्मावा दिले दर्बार हत्याकंडालाई नया कोत्परवाकरुप मा ब्याख्या करदै तेसलाई मानिता न दिना आवभान गरे को थियो उसको यो द्रिष्टिकोन दिप्पेंद्र बाठ दर्बार हत्याकंडा भायको हो बनने नियारेटिव बिरुत थियो प्रमुक प्रतिपक्षे दल एमाले पने दिप्पेंद्र ले हत्यारा करार गरेर अलोकुप्रिय बनने पक्षे मा थियो तेसेले आपना महासाचिप मातम निपालकाई सुजाबनुशार गठीत भायको होच इस्तरिय चान्बिन समिती बाठ राजिनामा दिन एमाले ले उनलाई निर्देशन दियो जती बेला प्रधानमंत्री गिर्जा प्रसात कोईरे रा थिये पदबात्र हत्या का केशमे पची उनले पनी दर्बार हत्या कांडालाई ग्रेंड डिजाइन कारूप मां ड्याख्या करना थाले अर्थात प्रमकुराजनेतिक दलहरू आफने बिसलेशन रस्वार्था का आधारमा दर्बार हत्या कांडामा दिपेंडर को हाथ सईन वन्ने संदिह प्रभाह गरी रहे का थिये दलहर नई एस्तो मनो दसामा रहे का पेला दिपेंडरले जसले आरूप लगायो तेई प्यत्ती दर्बार हत्यकंडा को दोसिज करार हुने संबावना थियो युब्राज दिपेंडरलाई साने देखी जिने का राजा बिरेंडरका ADC टीका धमला उनिवारे नकरात्मक टिप्पने गर्णत्चा हादैनन तेती मात्र वन्चन नारे निहेटी दर्बार बाहिर जन साधर्न माज उआको छबी सक्रात्मक थियो दर्बार भित्रभने उआको छबी बिल्कुल फराग देखीन धियो राजा बिरेंडरका सैनेक सचेब बिबेक साहा को मैले देखीको दर्बार पढ़दा होश वा ADC सुन्दर प्रता प्राना को दर्बार हुद्टुकंत पढ़दा युब्राज दिपेंडर साने देखी हटी, हती पए संदर्बामा क्रूर बेक्ती करूकमा देखीन छन तरा आफुलाई लागे का कुरा बिना हिच की जाहाट सियर गरने सबाब उनमा पाएं छ साच्छे के गदीमा बस्न पायको भाये दिपेंडर को सासन चैली कस्तो हुन्ती होला राजनेतिक दल हरुसंग सहमती करेर अगी बटे होलान की उनी आफनो हटका आधार मा निरं कुस्ता उनमो खुन्ते होलान मैली देखिको दर्बार मा साहले दर्बार भित्रको अनुदार बादी खेमा भित्र बजा महरानी एसोर्य युवराज दिपेंडर र अधिराज कुमार ग्यानेंद्र लाई समावेश करेका छन जानकार हनुका अनुशार अपरिपक्व उमेर मा दिपेंडर मा दल हरु लाई सप्टा दिन हुदैन वन्ने धारना अवस्य थियो तरा उमेर बढ़ दै जादा पिकसित पराकिलो संगतले एस्तो द्रिष्टिकोन मा परिपर्तन आउनपनी थाले कु थियो उनका कतिपई साथी राजनेतिक दल संग निकट्थिये प्रेमी का देभ्यानी राप्रापा नेता पसपती समसेर की छोरी थियो देभ्यानी संग को संबंदक खारन गद्दी जोगाउन पनी दल हरु प्रती नरम हुनु पने पातेता सिर्जना हुने थियो हजुरामा रत्न संग विभाह गर्न खोजदा उनका हजुर बुवा महेंद्र ले जन्ड़ाइक गद्धी द्याकनू परे गथियो बीफी क्वेरा लाले राजा त्रिभुबन र युवराज महेंद्र बीज मध्य स्तता गरी दिये पची महेंद्र रत्न को विभाह भयो महेंद्र गद्धी को हग बाट बंसित पनी होना परेना देव्यानी संग विहे गर्दा रानी एस्वेलिया को दबाब का कारण उनी पनी राजगद्धी को उत्तरा धिकार बाट बंसित होनी संबाबना रहन्थियो तो इस्तिती मा हजूर्बुवा महेन्दरले जस्ते राजगद्दी उत्तरादिकार कहक रक्षएका लागि उनले दलहरु लाई गौहार्नू पर्णी होना सक्तियो इस ते गर्धा उनी दलहरु प्रती आफना पुर्वाच भन्दा नरं़र समन वयात्मक होना सक्ते प्रेम्र बिवाहा काई संबर्भमा पनी उनि तिस्तो हटी देखी दैनन जती उनि बारेका साय तेमा उनलाई चित्रन करियेकुछ जस्तो अईशर्यक को चहाना भमजिम ने शुरुमा गरीमा रानासंग भीए करना उनि राजे थिये तर गरीमा ने तयार भाईनन ए सोर्याले नई नचाहे पची सुप्रियास चाहस्वंग को सम्बंद पनी ब्रेक भयो देप्यानी संगा बिभाहा का लागी सहमती जुटावन उनी आफवेले अंतिम सम्मा सहमतीक प्रयास करेके हुन तरा कुरा नमिले पची दरबर हत्य कांड होन पुगियो त्यो घटना का कारण उनी साची कई कुरूर रहटी थिये वन्ने नियारेटिव निर्मान भयो राजाहरू मुलत निरंकुस सासन कई पक्षेपाती होन्चन महेंद्र रबाबु बिरेंद्र को पुर्वाद्र सासन काल का आधार मा राजा बने का भय दिपेंद्र पनी निरंकुस बनना सकते वन्ने विस्कलेशन करना नसकीने वहिना तरा पुर्वत जस्तो निरंकुस सासक बननी बाता बरन दिपेंद्र को वरी परी थिये ना राजा बिरेंद्र का ससुरा केंद्र समसेर निपाली सिना का रती थिये बने महिन्द्र का ससुरा अती रती हरी समसेर राना साशन का पक्षे दहर। येस तो पारिवारिक संबंदली पनी महिंद्र र विरेंद्र लाई निरंकुष्र अनुदार बन्न भोहिमिका खेले कोखनु पर्छा। येस विपरित देभ्यानी का पिता पसुपदी समसेर राप्रापा वित्र उदार विचा धारा का नेता थिये। देभ्यानीकी मामा घर, ग्वाली अर भारत को राजखांदान पनी कांग्रेस आईर भाचापचस्ता राजनेतिक दलमा आपद्ध थियो। देभेंद्रको साथी, संगाती, बृत्तमा विविन राजनेतिक विचार धारा का युवाद थिये। बाबु मारेर राजा भाय को भाय का कारण जनमत आफना बिरुदा नावस बने रपनी उनी सम्झोवता बादी हुनुपर्ने बादे था सिर्जा ना होना सक्थियो रामरो संग सम्झाउने हो बने कन्बिन्च उने सभाप दिपेन रगो थियो 1949 देखी राज प्रसात्यवा मा प्रविश्करे र गनकंत्र पची संग्रालाई प्रमुग बने का ढुंगाना बन्चन उनी जिवित्र राजा भाय को भाय अरुका कुरा सुन्ने र कन्बिन्च पनी हुने सभाप को असर राजनिती मा सभाविक रुपमा पर्न सक्थियो कर दो हमाना बन्चन